हवन करेंगे। क्या टॉपिक का नाम क्या है? Simple pendulum. हाँ जी, हमने अभी सिंपल हार्मोनिक मोशन का एक एग्जांपल देखा है जिसमें स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम को कंसीडर किया है। क्या सिंपल हार्मोनिक मोशन कई और तरीकों से भी हो सकता है? अगर एक सिंपल पेंडुलम ऑसिलेट कर रहा है तो जो पार्टिकल मूव कर रहा है क्या वो एसएचएम कर रहा है? देखते हैं। देखो एक बात तो पक्की है, वो पीरियोडिक मोशन कर रहा है, कर रहा है क्योंकि एक टाइम के बाद रिपीट कर रहा है अपने आप को। क्या वो ऑसिलेटरी मोशन कर रहा है? कर रहा है क्योंकि टू एंड फ्रो है। एसएचएम कर रहा है कि नहीं कर रहा है कैसे पता लगेगा? वो तीन पहचान कौन सी कौन सी, या तो F equal to K X, या फिर आप F equal to minus K X, दूसरा double derivative of x equal to minus omega naught square x, या तीसरा x equal to A naught sine omega naught t. इन तीनों में से कोई सी इक्वेशन दिख जाएगी तो मैं बोलूंगा ये एसएचएम है। क्लियर है? <clears throat> ऐसे डिफाइन आप ऐसे ही कर सकते हैं कि उसका जो x का वेरिएशन है वो साइन का फंक्शन है, बस, है ना। उसी का स्पेशल केस है, ऑसिलेशन का स्पेशल केस है जिसमें आपका x का वेरिएशन है वो साइन के फंक्शन से तय होता है। सिंपल पेंडुलम, ये आपका लेट से आपने इस सिंपल पेंडुलम को यहां से आप यहां लेके आए हैं और यहां लाके रिलीज किया है तो डेफिनेटली नीचे जाएगा, ठीक है। क्या इस पॉइंट पर आप इसके ऊपर लगने वाली टॉर्क का एक्सप्रेशन लिख सकते हैं? दोबारा बोल रहा हूं, आपने सिंपल पेंडुलम को यहां से यहां लेके आए और यहां से रिलीज किया, रिलीज करते ही इसके ऊपर जो टॉर्क लगेगा वो क्या होगा, उसका एक्सप्रेशन क्या होगा? सबसे पहले टॉर्क के लिए हम देखते हैं एक्सिस ऑफ रोटेशन, तो इस एक्सिस के अराउंड ये रोटेट करेगा। दूसरा पॉइंट क्या होता है, पांच पॉइंट होते हैं टॉर्क के। पहला point identify axis of rotation, दूसरा point identify point of application of force. सब छोड़ दिया, भूल गए। तो यहां पर फोर्स आपका लगेगा, कौन सा लगेगा, एक तो mg लगेगा, और एक टेंशन लगेगा आपका ऐसे, दो फोर्स लगेंगे। तो पॉइंट बना लिया, उस पॉइंट का पोजीशन वेक्टर ड्रॉ करते हैं। यहां से जब पोजीशन वेक्टर ड्रॉ करेंगे तो वो ऐसे होगा नीचे की तरफ, आर वेक्टर ड्रॉ कर लिया, फिर आपने एफ ड्रॉ कर लिया, उसके बाद आप क्रॉस प्रोडक्ट लेते हैं। ये बात क्लियर है क्या, है ना? पहले क्या किया, पोजीशन वेक्टर ड्रॉ किया, फिर फोर्स जो लग रहे हैं वो ड्रॉ किए और फिर टॉर्क का एक्सप्रेशन लिखा। आप बताएंगे इस टेंशन फोर्स का टॉर्क कितना होगा, जो टेंशन फोर्स है यहाँ पे उसका टॉर्क कितना होगा? Why so blank? भाई लोगों यार ऐसे मत करो तुम लोग, अभी इतना मोटिवेट किया था। इस पॉइंट के अराउंड आप टॉर्क देख रहे हैं, फोर्स ऐसे लग रहा है, आर वेक्टर ऐसे है, आर ऐसे है और एफ ऐसे है, तो आपका फोर्स उस पॉइंट के थ्रू पास कर रहा है, तो क्या होगा, एंगल 180 डिग्री हो जाएगा। R F sine 180 degree is equals to zero. हाँ कि ना? एलियन तो नहीं है सब ये, कौन सी दुनिया की बात कर रहे हैं सर आप? वैसे भी आप सोचो, अगर फॉर एग्जांपल सुनेंगे ध्यान से, इस मेटल बॉब को अगर मैं इस लेंथ के अलोंग इस साइड खींचूं या इसको ऐसे पुश करूं तो क्या उसके कारण ही रोटेट होगा? नहीं होगा ना। जब आपकी फोर्स इस लाइन के अलोंग होगी ऐसे, या आप यहां पे मान लें, यहाँ पे आप इसको ऐसे पुश पुल करें या फिर ऊपर पुल करें, उससे रोटेट थोड़ा ना होगा, तो टॉर्क जीरो होगी। टेंशन की टॉर्क जीरो है, एमजी की टॉर्क कितनी होगी बताओ? आपने तो रिवाइज किया है, बताओ। दीपांशी बताएगी, कराया नहीं कल रिवाइज? नई चीज जो भी है देखो ध्यान से, ये आपका सुनेंगे ध्यान से, डायग्राम इसका एक और बना रहा हूं मैं यहाँ पे। इसको अगर आगे एक्सटेंड कर दूं तो नीचे फोर्स लग रही है और आर वेक्टर जो यहां बना था उसको मैंने यहां बना दिया है। ये आपका आर वेक्टर है, ये आपका एफ वेक्टर है। एफ वेक्टर की वैल्यू कितनी है? M G. Are vector की वैल्यू कितनी है? Length of this thread L.
ये एल वेक्टर का मैग्नीट्यूड है, ये एम जी का है, इन दोनों के बीच का एंगल थीटा है। अगर ये एंगल थीटा है तो ये वाला एंगल भी थीटा होगा, दोनों पैरेलल लाइंस हैं तो आपके कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स हैं एक तरीके से, तो थीटा एंगल रहेगा। तो टॉर्क कितनी हो गई श्लोक बताओ अब, टॉर्क का फॉर्मूला बता दे। आपका टॉर्क का फॉर्मूला होता है आर क्रॉस एफ या फिर आर एफ साइन थीटा। ये टॉर्क का मैग्नीट्यूड है। आर कितना है? एल, तो torque is equals to L, F कितना है? M G sine theta. इस स्टेप तक कोई दिक्कत हो तो बता दें, ठीक है। ये आपका टॉर्क हो गया। क्या टॉर्क को मैं लिख सकता हूं I into alpha L M G? कैसे लिखा? जैसे फोर्स को लिखते हो मास इंटू एक्सेलरेशन, ऐसे ही टॉर्क को लिखोगे आई इंटू अल्फा, तो आई अल्फा लिख दिया। इस केस में आप बताएं, अगर ये इस एक्सिस के अराउंड रोटेट कर रहा है तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होगा? अगर ये सिंपल पेंडुलम इस एक्सिस के अराउंड रोटेट कर रहा है तो इस मास सिर्फ इसका है, इसका मास m है, लेंथ l है, M L square. Moment of inertia का सबसे बेसिक फॉर्मूला है एम आर स्क्वायर। तो यहाँ पे आर कितना है? एल के बराबर, तो I is M L square, यहां पुट कर देंगे, यहां पुट कर दिया तो ये हो गया M L square alpha L M G sine theta. अगर यहां पे एंगल को छोटा मान लूं कि जहां से आपने इस मेटल बॉब को डिस्प्लेस किया है वो एंगल बहुत छोटा है, if theta is small, तो बताएं ऊपर वाली इक्वेशन क्या बन जाएगी? M L square alpha L M G theta. जब थीटा छोटा हो आप अप्रोक्सीमेशन लेते हैं, sine theta is almost equal to theta, तो ये आपने लिख लिया। अब बहुत ध्यान से देखो, जब आपने इसको, इसका एंगुलर डिस्प्लेसमेंट इस साइड किया, जब आप थीटा को इस साइड लेके गए हैं, तब उसके ऊपर लगने वाली टॉर्क उसको किस साइड मूव कराना चाह रही है? इस साइड। तो जो टॉर्क जिस साइड मूव कराना चाह रही है और जिस साइड आपका एंगल आपने डिस्प्लेस किया है, उनका अपोजिट रिलेशन है, डायरेक्शन उल्टी है। तो क्या मैं यहाँ पे एक माइनस साइन लगा सकता हूँ? बताएं हाँ कि ना? जैसे आपने स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम में देखा था, अगर x यहाँ डिस्प्लेस किया और फोर्स इस साइड लग रही है तो F equal to minus K X लिखा था, तो यहाँ पे माइनस साइन लगा दिया हमने। M से m कैंसिल होगा, L से एक L जाएगा, यहां तक नोट कर लें पहले, फिर आगे करते हैं। जहां माइनस साइन लगाया है आप वहां पे अलग से नोट करना कि माइनस साइन क्यों लगाया है, क्योंकि थीटा जिस डायरेक्शन में आपने डिस्प्लेस किया है उसको, टॉर्क उससे उल्टी डायरेक्शन में उसको ले जाना चाह रही है। हाँ जी, क्या करें, समझ में नहीं आया। माइनस का मतलब है, मैं आपको सिर्फ इस लिखवा नहीं रहा, आप सम-, अपने आप लिख लो कि थीटा जिस साइड आपने डिस्प्लेस किया है उसके उल्टी डायरेक्शन में आपको टॉर्क मूव कराना चाह रहा है। तो direction of angular displacement and torque are opposite. ठीक है, यहां तक। इसको आप इस एल को यहां ले जाएं तो ये बन जाएगा alpha is equals to minus G by L theta. इस एल को मैं नीचे ले गया तो minus G by L into theta, ये आपका हो गया। डन।
Alpha is minus g by L theta. क्या अल्फा एंगुलर एक्सेलरेशन है, इसको आप d omega by d t लिख सकते हैं, और ये आपका minus g by L theta ऐसा ही रहा, डी बाई डी टी, और जो ओमेगा है, क्या ओमेगा को मैं लिख सकता हूं d theta by d t. Alpha क्या है आपका angular acceleration d omega by d t, और यहाँ पे आपने d omega by d t को क्या किया, डी बाई डी टी बाहर लिख लिया और ओमेगा को लिख दिया d theta by d t, it is equals to minus g by L theta. ये आपका हो गया double derivative of theta with respect to time is equals to minus some constant into that variable itself. अब ध्यान से देखें, जब हमने स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम किया था तब आपका एक्सप्रेशन बना था स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम में double derivative of x with respect to time is equals to minus k by m और x। जिस वेरिएबल का डबल डिफरेंशिएशन किया था वही यहाँ पे था, एक माइनस साइन था और साथ में एक कांस्टेंट था। यहाँ चेक करें, थीटा का डबल डेरिवेटिव हो रहा है, वही वेरिएबल यहाँ भी है, एक माइनस साइन भी है और एक कांस्टेंट भी है। तो तीन पहचान थी एसएचएम की, उनमें से एक आपको मिल गई है, तो आप कहेंगे कि जो इसका मोशन है वो भी आपका एसएचएम रहेगा। लेकिन कब रहेगा ये बात ध्यान रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, जब थीटा छोटा हो। जब थीटा बड़ा होगा तब वो पीरियोडिक होगा, ऑसिलेटरी होगा, बट एसएचएम नहीं होगा। जब एंगल छोटा होगा तभी ये वाला एक्सप्रेशन बनता है। आप चेक करें वहां पे साइन थीटा को थीटा लिखा है तभी बनाया वो, अदरवाइज नहीं बनता। तो यहाँ पे हमने क्या माना था, इसको भी लिख दिया था minus omega naught square x double derivative of x, और इस केस में आपका ओमेगा नॉट था under root k by m. यहाँ पे इसको आप ओमेगा नॉट स्क्वायर बोलेंगे, double derivative of theta with respect to time is minus omega naught square theta, और इस पर्टिकुलर केस के लिए आपका ओमेगा नॉट हो जाएगा under root g by L.
क्या इसको भी, क्या जो सिंपल पेंडुलम का मोशन है, क्या इसको भी मैं एक फेजर डायग्राम से रिप्रेजेंट कर सकता हूं? क्योंकि फेजर डायग्राम तो आपने एक एसएचएम के लिए बनाया था, जहां भी एसएचएम आ जाएगा वहां पे आप फेजर डायग्राम को यूज कर सकते हैं, है ना। बस यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, आपको वेक्टर को जो ओमेगा नोट देना है वो omega naught G by L का अंडर रूट से तय होगा, वहां पे अंडर रूट के बाई एम से तय हुआ था। अब ये बता दें इस सिंपल पेंडुलम में टाइम पीरियड क्या होगा? Time period of simple pendulum, time period का जनरल फॉर्मूला क्या है? Two pi by omega naught, और ओमेगा नॉट यहाँ पे क्या है? जी बाई एल का अंडर रूट। ये आपका टाइम पीरियड आ जाएगा। This is time period of simple pendulum. इसका मतलब इतने टाइम में वो एक ऑसिलेशन कंप्लीट करेगा। कहने का मतलब यहां से चला है तो वापस वहीं पहुंचे, उसको आप वन टाइम पीरियड बोलेंगे। ये omega naught spring block system का है और ये आपका ओमेगा नॉट किसका है? सिंपल पेंडुलम का। दोनों को याद करने का एक सिंपल सा तरीका है, के बाय एम क्या है आपका? ओमेगा नॉट है, और दूसरे का भी ओमेगा नॉट कितना है? जी बाय एल। कम जल, ये निधि वाला कॉन्सेप्ट लगा दिया यहाँ पे। याद करने का तरीका है, ओमेगा नॉट आप याद करेंगे कैसे? कम जल, इस तरीके से आप time period of simple pendulum और स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम दोनों को याद कर सकते हैं अगर ओमेगा नॉट पता है तो। डन। कई बार शक्लें ऐसी लगती हैं आपकी कि गवर्नर ना बहुत जबरदस्ती भेजा धक्के मार के, जाओ निकल जाओ। नहीं ऐसा होता है क्या? ऐसा नहीं होता। हाँ जी डन, आगे बढ़े। Next topic is SHM in vertical direction.
ये आपका एक स्प्रिंग है, अभी, अ, लेट्स इसका स्प्रिंग कांस्टेंट के है, अभी ये अपनी नेचुरल लेंथ पे है, मतलब स्प्रिंग नेचुरल लेंथ पे है, आपने नीचे हाथ लगा रखा है, ठीक है। आप हाथ का फोर्स धीरे धीरे हटा रहे हो या फिर, अ, हाँ धीरे धीरे हटा रहे हो मान लो, तो ये किस लेंथ पर स्प्रिंग आ जाए कि मैं अपना हाथ हटा दूँ तो भी ये ऑसिलेट ना करे। रिपीट कर रहा हूं, अगर स्प्रिंग की ये नेचुरल लेंथ है, आप इसको यहां से छोड़ दोगे ऐसे तो नीचे आएगा, ऐसे ऑसिलेट करेगा, जंप करेगा। मैंने इसके नीचे हाथ लगा रखा है और धीरे धीरे ग्रेजुअली अपना फोर्स कम कर रहा हूं, और एक टाइम के बाद जब स्प्रिंग कुछ खिंच जाएगा तो वो लेंथ कितनी हो कि हाथ हटाने के बाद भी वो ऑसिलेट ना करे। हाथ हटा देंगे तो इसका मतलब दो फोर्स लग रहे हैं उसके ऊपर। ये आपका क्या है, मीन पोजीशन है, मीन पोजीशन नहीं है, नेचुरल लेंथ है यहाँ पे इसकी। ये जो पोजीशन है स्प्रिंग नेचुरल लेंथ है, कितनी डेप्थ पे या नीचे आने पे हाथ हटाए, हटाने के बाद भी ये ऑसिलेट ना करे, यहीं पे रह जाए। अगर ये यहीं पे रहेगा तो आप बताएं ये लेंथ कितनी हो ये मूव ना करे। मूव नहीं करेगा तो नेट फोर्स जीरो लगेगा। कौन से कौन से फोर्स हैं, नीचे mg लगेगा, ये नेचुरल लेंथ है जितना एक्सटेंड हो गया मान लेते हैं एक्स नॉट, तो ऊपर कितना फोर्स लगेगा के एक्स नॉट, तो K X naught equal to M G, X naught is equal to M G by K. इस लेंथ पर ये ऑसिलेट नहीं करेगा, यहाँ पे इसको अगर छोड़ देंगे तो, और इसका वो रहेगा, this is called mean position. Mean position का मतलब है कि इक्विलिब्रियम Net force is zero, x naught is m g by k simply. लेकिन अगर मैं इसको ऐसा करता, ऊपर से बिना हाथ लगाए छोड़ता, तो उस केस में क्या होता? ऑसिलेशन होता कि नहीं होता? होता। जैसे जैसे ये आगे बढ़ेगा, हाथ जब मैंने वहां से तुरंत हाथ हटा लिया है, जैसे जैसे आगे बढ़ेगा तो mg का फोर्स तो उतना ही रहा, लेकिन जैसे जैसे x बढ़ेगा तो स्प्रिंग का फोर्स बड़ा होगा। तो यहां पे जब आ गया mg और kx बराबर हो गए, तो वो ब्लॉक यहीं पे क्यों नहीं रुका? फ्रिक्शन नहीं है, एयर नहीं है। रिपीट कर रहा हूं, जब आपने इसको ग्रेजुअली हाथ को फोर्स कम कर करके यहां तक लेके आए तो यहाँ पे आके रुक गया ये। जैसे ही हाथ से हटाया तो ये क्या किया, mg का फोर्स नीचे वाला तो कांस्टेंट है mg, लेकिन ये x बढ़ेगा तो ऊपर वाला फोर्स बड़ा होगा, बड़ा होगा, बड़ा होगा। यहाँ पे आने पे kx और mg बराबर हो गए, तो ये ब्लॉक यहाँ पे आने पे रुका क्यों नहीं? स-, अंतर समझे आप, मैंने वो हाथ लगा लगा के वहां पे लेके आया था मैं, अब यहाँ से हाथ हटा दिया है, उस केस में ऑसिलेट करेगा ना? नहीं सुने ध्यान से, आप देखें, जब मैंने यहां से तुरंत छोड़ दिया है तो उस दौरान यहां से यहां तक क्या mg kx से बड़ा होगा हमेशा? यहां से यहां तक तो mg बड़ा है, तो जब ब्लॉक यहां से यहां तक आएगा तो नीचे नेट फोर्स था, नीचे नेट फोर्स था तो उसने, अ, नेट फोर्स के कारण एक्सेलरेशन थी, उसके कारण v आ गई, तो यहां पे उसके पास एक स्पीड अचीव हो गई थी। स्पीड है तो वो स्पीड जब ये आगे बढ़ेगा उसके बाद kx बड़ा हो जाएगा mg से, क्योंकि यहाँ पे बराबर है ना। इसके बाद अगर x बढ़ेगा तो x बड़ा हो गया, kx बड़ा हो गया, ऊपर वाला फोर्स बड़ा हो गया, नेट फोर्स ऊपर हो गया, तो जिसके पास स्पीड थी अब उस स्पीड को ग्रेजुअली घटा घटा के जीरो कर देगा। Are you getting, है ना? तो आपकी स्पीड यहाँ पे कुछ रहेगी, उसके कारण आपका यहाँ पे नहीं रुका है ये, लेकिन उसके बाद नेट फोर्स ऊपर हो जाएगी तो स्पीड को कम करते करते वापस जीरो पे ले जाएगा। ठीक है, ये आपका ऐसे ऑसिलेट करेगा। तो ये समझ में आता है कि ये आपका पीरियोडिक मोशन भी होगा और ऑसिलेटरी मोशन भी होगा। एसएचएम होगा कि नहीं होगा ये चेक करना है, चेक करते हैं आप। अगर मैं इस, ये मीन पोजीशन है, देखेंगे ध्यान से, ये मीन पोजीशन है, मीन पोजीशन से इसको फर्दर मैं एक्स डिस्टेंस आगे मूव करा दूं, अगर मीन पोजीशन से फर्दर आगे मूव करा दिया तो फोर्स का एक्सप्रेशन हो जाएगा F equal to minus K X naught plus X, बताओ ठीक लिखा है? और F is minus K X naught minus K X F equal to minus K X, और ये वाला टर्म, अच्छा एक बात और देखो, यहाँ पे जो फोर्स बनेगा क्या सिर्फ के एक्स बनेगा या एम जी भी आएगा इसमें? एम जी भी आएगा ना। ये फोर्स तो ऊपर रहा, एक फोर्स नीचे की तरफ भी जाएगा, उसको यहाँ पे एम जी लिख दूं। समझे आप मतलब क्या है? मीन पोजीशन से, मीन पोजीशन से मैंने इसको नीचे डिस्प्लेस किया एक्स, तो उस समय जो फोर्स लगेगा एक ऊपर लगेगा माइनस के एक्स। माइनस इसलिए लगाया है क्योंकि जिस साइड एक्स लेके गए हैं उसकी उल्टी साइड फोर्स है वो, और एक फोर्स और लगेगा जो एम जी रहेगा नीचे की तरफ, वो एक्स की डायरेक्शन में ही है, तो उसको प्लस किया है वहां पे। क्लियर है? तो प्लस एम जी कर दूं यहाँ पे। अब देखें क्या के एक्स नॉट और एम जी बराबर है? अभी देखा था हमने के एक्स नॉट और एम जी बराबर होते हैं, तो F equal to minus K X वाला एक्सप्रेशन ही बन गया। बट यहाँ पे ये बात ध्यान रखना, ये जो x है ये क्या है? ये है extension of spring from natural length. इससे पहले वाले केस में, sorry natural length mean position, F equal to minus K X आपका फोर्स बन गया, तो इसका मतलब ये भी आपका एसएचएम परफॉर्म करेगा। ठीक है, एसएचएम परफॉर्म करेगा, इसका टाइम पीरियड भी वही रहेगा, t equal to two pi by omega naught, और ओमेगा नॉट की वैल्यू भी वही रहेगी under root K by M. निकाल के देखना चाहें तो इसको आप एम ए लिख दें और सारा मैथमेटिक्स वैसा ही होना है, तो टाइम और ओमेगा नॉट आपका वैसे ही रहेंगे। तो इस आ, आ, क्या नाम है, SHM in vertical direction and SHM in horizontal direction में क्या अंतर आया है? बस अंतर ये आया है कि वहां पे नेचुरल लेंथ पे ही मीन पोजीशन थी, यहाँ पे एक्सटेंशन होने के बाद यहाँ मीन पोजीशन है। टाइम पीरियड में कोई फर्क नहीं पड़ा है, ओमेगा नॉट में कोई फर्क नहीं पड़ा है, तो वैसे का वैसा सिस्टम है, बस आपका मीन पोजीशन बदल रही है। ठीक, ये पॉइंट नोट कर लेंगे, क्या दोनों अपनी भाषा में लिख लें कि यहाँ पे बस मीन पोजीशन अलग है, बाकी सब कुछ सेम है।
अनिकेत हो गया? हाँ जी भाई साहब, डन। इतनी ध्यान से क्या समझता है कि तू लिखता ही नहीं बिल्कुल। Done. Next is two block system. अभी तक हमने स्प्रिंग, स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम देखा था, इसमें एक स्प्रिंग था और एक ब्लॉक था। अब आपके पास एम वन दो ब्लॉक है, स्प्रिंग कांस्टेंट इसका के है। अभी मान लो कि इसका सेंटर ऑफ मास यहां पे है, this is centre of mass of this two spring block system. साथ में थोड़ा लिखा करना, क्या दिक्कत है, ये बनाया तो है, लिख ले साथ में साथ, ठीक है। लेट से मैं मान रहा हूं कि इसका डिस्टेंस यहां से आर वन मान ले पहले आप, आर वन। अभी नेचुरल लेंथ पे है, ये डिस्टेंस आर वन है और ये डिस्टेंस are to है। इस पॉइंट को मैंने अगर सेंटर ऑफ मास माना है तो क्या मैं m one R one equal to M two कर सकता हूं? ठीक है। इसके बाद मैंने दोनों ब्लॉक्स को ऐसे बाहर की तरफ स्ट्रेच किया है स्प्रिंग को, और स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम का जो सेंटर ऑफ मास है वो वहीं पे रखा है। सेंटर ऑफ मास उसी लोकेशन पे है। ये m1 है, यहां जो स्ट्रेचिंग की है वो है x1 और यहां स्ट्रेच किया है x2। ये इन दोनों की, ये नेचुरल लेंथ की बात है, यहाँ पे नेचुरल लेंथ है और यहाँ पे ये स्ट्रेच्ड लेंथ है। सेंटर ऑफ मास वहीं पे है, ये पूरी डिस्टेंस कितनी हो गई R one plus X one. तो क्या मैं M one R one plus X one equal to M two R two plus X two लिख सकता हूं? ये क्वेश्चन नंबर वन थी, ये क्वेश्चन नंबर टू है। सेंटर ऑफ मास यहीं पे है, इसी लाइन पे। अभी क्या इन दोनों से सोल्व करके आप ये बोल सकते हैं M one X one equal to M two X two? बताएं इक्वेशन नंबर वन टू से क्या आप ये कैसे आएगा? इसमें से ये घटा दो, ये आ जाएगा। इक्वेशन नंबर आपकी थर्ड हो गई। ठीक है, ये सरफेस आपका स्मूथ है, ये सरफेस स्मूथ आपका। अब ये बताओ, अगर मैं इनको ऐसे स्ट्रेच करके छोड़ दूं, अब सवाल इंटरेस्टिंग है टॉपिक आपका, स्ट्रेच करके छोड़ दिया तो क्या सेंटर ऑफ मास अपनी पोजीशन चेंज करेगा? एक स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम है, उसका सेंटर ऑफ मास था, स्ट्रेच कर दिया, सेंटर ऑफ मास वहीं पे है, और स्ट्रेच करने के बाद छोड़ दिया तो स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम ऐसे ऑसिलेट करेगा। मैं पूछ रहा हूं क्या सेंटर ऑफ मास बदलेगा क्या? नहीं बदलेगा तो क्यों नहीं बदलेगा?
बताएं, सेंटर ऑफ मास क्यों नहीं बदलेगा? बताओ भाई लोगों, पिटाई होएगी नहीं बताया तो। हाँ जी, एक्सेलरेट तो करेगा यार वो, एसएम करेगा, एक्सेलरेट तो करेगा,
दोनों तरफ से डिस्टेंस कम होगा।
काफी नजदीक है। बट पॉइंट ये है कि हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं है। देखिए आप, अगर इस सिस्टम को पूरा मैं मान लूं तो स्प्रिंग का फोर्स है वो तो इंटरनल है, है ना, और वो के एक्स इस पे ऐसे लगेगा तो उस पे ऐसे लग जाएगा। इंटरनल फोर्स हमेशा जीरो रहता है, टोटल इंटरनल फोर्स। तो कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं है, तो आपका सेंटर ऑफ मास रेस्ट पे था तो रेस्ट पे ही रहेगा, because F external is zero. हाँ
तो इसमें स्मूथ होगा तो कोई रोल नहीं होगा।
नहीं होगा, अगर फ्रिक्शन आ जाएगा, फॉर एग्जांपल यहाँ फ्रिक्शन हो जाए तो लगेगा, हाँ चेंज हो जाएगा। जब ये स्मूथ है उस समय पे आपका सेंटर ऑफ मास डिस्प्लेस नहीं करेगा। आप ये पॉइंट लिख लें, centre of after stretching and releasing, after stretching and releasing the two blocks, they will oscillate, they will oscillate, but position of center of mass, but position of center of mass will not change, but position of center of mass will not change because F external is zero, F external is zero. ठीक है, अब अगर F external zero है और सेंटर ऑफ मास यहीं पे रहेगा तो क्या मैं इस स्प्रिंग को एक सिंगल स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम की तरह कंसीडर कर सकता हूं? यहाँ पे स्प्रिंग यहीं पे रहा है, बाकी वो ऑसिलेट कर रहा है और ये भी ऑसिलेट कर रहा है, ठीक है। तो उस ऑसिलेशन का टाइम पीरियड क्या होगा वो निकालना है हमें। एक्सप्रेशन बनाएंगे, इसके लिए फोर्स की इक्वेशन लिखूंगा मैं। Force is equals to minus K X one plus X two, या आप माइनस के एक्स भी लिख सकते हैं, माइनस क्या ये जो फोर्स है, अच्छा ये आपका जो स्प्रिंग है ना ये मासलेस है, अगर स्प्रिंग मासलेस है तो क्या ये वाला फोर्स आ, किसी भी पॉइंट पे मैं फोर्स कंसिडर करूंगा तो वो के एक्स वन रहेगा क्या और के एक्स टू रहेगा क्या? अगर ये पहली पहला पॉइंट ये बताएं आप कि अगर ये स्प्रिंग मासलेस है तो क्या टेंशन किसी पॉइंट पे सेम रहेगी? सेम रहेगी। तो आपका इस स्प्रिंग की बात करें इस साइड वाले की, तो यहां से एक्सटेंशन कितना हुआ है एक्स वन। एक मिनट, ये फोर्स का एक्सप्रेशन तो ये तो बनेगा ही बनेगा, F equal to minus K X X one plus X two भी आप लिख सकते हैं। अब यहां पे देखिए हो क्या रहा है, ये बात तय हो गई कि ये स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम अपने आप में ऑसिलेट करेगा, इसका सेंटर ऑफ मास यहीं पे रहेगा, ठीक है। ऐसे केस में टू बॉडी सिस्टम के लिए हम एक नया कॉन्सेप्ट लेके आते हैं रिड्यूस्ड मास का। क्या टर्म है? Reduced mass. Reduced mass define करते हैं, जैसे दो ब्लॉक सिस्टम है तो रिड्यूस्ड मास को म्यू से डिनोट करते हैं और mu is M one M two M one by M two, M one M two upon M one plus M two. ये एक रिड्यूस्ड मास एक नया टर्म आ गया है। तो जहां पे आपने टाइम का एक्सप्रेशन निकाला था, सुनेंगे ध्यान से, जहां पे टाइम का एक्सप्रेशन निकाला था, अब मास की जगह आप रिड्यूस्ड मास यूज करेंगे तो आपका टाइम पीरियड निकल आएगा। Time period is equals to two pi by omega naught, और ओमेगा नॉट आपने लिखा था under root K by M, M की जगह पे आप यहाँ पे म्यू यूज करेंगे। ये पता लग गया ना हमें कि यहाँ पे इसके यहीं पे ऑसिलेशन रहेगा बस, ठीक है। ऑसिलेशन यहाँ पे रहेगा, इसका ऑसिलेशन यहाँ पे इस साइड रहेगा। क्या दोनों का टाइम सेम रहेगा? क्या दोनों ब्लॉक का जो ऑसिलेशन का टाइम पीरियड सेम रहेगा? सेम रहेगा। बस यहाँ पे उसके खुद के मास की जगह आप रिड्यूस्ड मास यूज करेंगे, और रिड्यूस्ड मास का फॉर्मूला है M one M two upon M one plus M two. ठीक है, डायरेक्टली याद भी कर सकते हैं, जब भी टू ब्लॉक सिस्टम आएगा तो आप रिड्यूस्ड मास यूज करेंगे instead of actual mass of the block. हाँ जी, डन।
अनिकेत हो गया? हाँ जी। Next is springs in series and parallel. पहले करते हैं सीरीज। ये आपका एक स्प्रिंग है, इसका स्प्रिंग कांस्टेंट के वन है, साथ में ही दूसरा स्प्रिंग अटैच किया है के टू और एक एम मास लटकाया गया इसके साथ। अगर दोनों स्प्रिंग की जगह मैं एक स्प्रिंग यूज करूं और जितना फोर्स यहां पे लगाया था उतना ही फोर्स यहां पे लगाऊं और उस फोर्स से यहां जितना एक्सटेंशन हुआ था यहां भी उतना ही एक्सटेंशन हो, तो इस सिंगल स्प्रिंग का स्प्रिंग कांस्टेंट कितना होगा? दोबारा रिपीट कर रहा हूं, दोनों सी दोनों आपने स्प्रिंग्स को एंड टू एंड कनेक्ट किया है, इन दोनों की जगह वहां पे एक सिंगल स्प्रिंग यूज किया है। आप चाहते हैं कि जितना फोर्स F लगाया था यहाँ पे और वो F लगाने से जितना एक्सटेंशन हुआ X, वहां भी अगर मैं उतना ही F लगाने से उतना ही एक्सटेंशन चाहता हूं, तो वो सिंगल स्प्रिंग का स्प्रिंग कांस्टेंट क्या होगा in terms of K one and K two? क्या नहीं, सब नहीं होगा, चेक करेंगे अभी। अगर मासलेस स्प्रिंग है तो आपका फोर्स या टेंशन हर जगह सेम रहेगी। यहां पे टेंशन अगर ये एक्स एक्सटेंशन हो चुका है, एक्स एक्सटेंशन तो दोनों के कारण हुआ होगा ना, इसके कारण मान लो इसमें एक्स वन एक्सटेंशन हुआ है, इसमें एक्स टू एक्सटेंशन हुआ है, टोटल वो एक्स है। तो क्या मैं लिख सकता हूं, पहले, पहले वाले स्प्रिंग के बारे में सोचें, पहले वाला स्प्रिंग कहेगा मैं तो एक्स वन खींचा हूं तो मेरा फोर्स के एक्स वन है, दूसरा बोलेगा कि मेरा के टू एक्स टू है, और दोनों बराबर होने हैं, के वन X one equal to K two X two, ये फोर्स दोनों का बराबर रहेगा। यहां से आप एक्स वन निकाल लें, X one is F by K one, X two is F by K two. इसके साथ में आप लिख लेंगे क्या, since spring is massless therefore tension in the spring will be same throughout, ये पॉइंट लिख लेंगे। और उसके बाद फिर आप लिख सकते हैं इस तरीके से कि पहला स्प्रिंग जो है वो के एक्स, अ, एक्स वन एक्सटेंडेड है, तो उसका वो कहेगा कि मेरे अंदर तो टेंशन के एक्स वन ही रहेगी, के वन एक्स वन, दूसरा बोलेगा के टू एक्स टू, और दोनों बराबर रहेंगे एफ के। ठीक है, अब इनके पैरेलल में जब हमने एक सिंगल स्प्रिंग यूज किया तो उसमें भी एक्सटेंशन सेम है सेम फोर्स पे, तो you can write F equal to K X, X can be written as F by K. इस सेकंड में एक ही स्प्रिंग है ना, और फोर्स लगाया है एफ, एक्स एक्सटेंशन हुआ है, तो F equal to K X आ गया, तो वहां से आपने एक्स निकाल लिया। जो ये एक्स है टोटल एक्स, क्या वो एक्स वन और एक्स टू का जोड़ होगा? ये एक्स वन खिंचा है, ये एक्स टू खिंचा है, तो आपका वो एक्स वन एक्स टू का जोड़ रहेगा। यहां से एक्स वन निकाल लिया, यहां से एक्स टू निकाल लिया, यहां से एक्स निकाल लिया, और आपने कर दिया X equal to X one plus X two. Values put कर दो, F by K, F by K one plus F by K two, ये कटेगा तो one by K is equals to one by K one plus one by K two. जब भी आपके स्प्रिंग सीरीज में जुड़े हों तब आपका ये उल्टे जुड़ते हैं, one by K equal to one by K one plus one by K two. यहाँ पे ध्यान ये रखेंगे कि सीरीज के अंदर फोर्स सेम होता है और एक्सटेंशन डिफरेंट होता है, ये पॉइंट भी ध्यान रखेंगे और ये फाइनल रिजल्ट भी ध्यान रखेंगे। पैरेलल का आएगा अभी, पैरेलल के बाद देंगे, कोई बात नहीं, रुक जाओ रुक जाओ, कोई बात नहीं।
हाँ इतना ही है बस, फिर थ्योरी खत्म हो जाएगी, सवाल हो जाएंगे। थ्योरी खत्म करवा लो एक बार, फिर सवाल करेंगे, फिर हाँ फिर सवाल करेंगे। एक और विद इन अ वीक कर देंगे। वेव्स मैक्सिमम दस जनवरी। गलत बोल रही हो, हो गया? हाँ हाँ, नाम में इतना डिले क्यों करता है यार? पैरेलल में अगर दो स्प्रिंग के वन के टू आपने एक मास पे लगाए हैं, इसको फोर्स F लगाने से एक्सटेंशन x हो गया है। हम चाहते हैं कि दोनों की जगह एक ही स्प्रिंग लगे और उसमें सेम फोर्स लगाने पे सेम एक्सटेंशन यदि आए तो ये स्प्रिंग कांस्टेंट की वैल्यू क्या होगी। दोनों में एक्सटेंशन सेम है, क्या ध्यान रखेंगे यहाँ पे एक्सटेंशन सेम रहेगा पैरेलल में और फोर्स डिफरेंट रहेगी। फोर्स डिफरेंट क्यों हुई? क्योंकि ये के वन एक्स बनाएगा फोर्स, ये के टू एक्स बनाएगा। तो K one X K two X is equals to F, ठीक लिखा है। यहां पे देखें, यहां पे force is equals to K X, या इसको आप बोल सकते हैं एफ वन इसको, एफ टू इसको, एफ वन एफ टू का जो जोड़ है वो एफ के बराबर रहेगा, या फिर वहां से आप F equal to K X इसके साथ इक्वेट कर दें। इक्वेट करने पे आपका आ जाएगा K one X plus K two X equal to K X, X cut जाएगा तो K is equals to K equal to K one plus K two. तो पैरेलल में होंगे तो डायरेक्टली जुड़ेंगे और सीरीज में होंगे तो उल्टे करके जुड़ेंगे, ठीक है, डन। क्लास के बाद खेलिए बेटा, अब भी है पांच मिनट, एक छोटा सा इतना सा और। हमने जो, अरे जो हमने सिंपल हार्मोनिक मोशन स्टडी किया उसमें F equal to minus K X बना था, ये स्मूथ सरफेस था और वो लगातार ऑसिलेट करता रहेगा इनफाइनाइट टाइम के लिए। अगर वहां पे मैं x और t का ग्राफ बनाऊं तो वो साइन बनता है। ये क्या आपका, ये नॉर्मल एसएचएम है, एसएचएम है। अब मैं इस साइड डिस्कस करूंगा डैम्प्ड एसएचएम। डैम्प्ड एसएचएम का मतलब है कि रियल एसएचएम। अगर मतलब ये आपका, क्योंकि यहाँ पे क्या था, यहाँ स्मूथ सरफेस प्रैक्टिकली होता थोड़ा ना है, तो प्रैक्टिकल में बात करें तो प्रैक्टिकल हमेशा डैम्ड एसएचएम रहता है, आपका आइडियल एसएचएम नहीं रहता। अगर यहाँ पे मैं इस, इसके ऊपर अगर स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम को स्ट्रेच करके छोड़ दूं तो कुछ देर बाद धीरे धीरे रुक जाएगा, तो उसको बोलते हैं डैम्ड एसएचएम। कारण क्या है वो देख लेते हैं। जब यहां से मीन पोजीशन से जब आप इसको डिस्प्लेस करोगे, कुछ वेलोसिटी दोगे, तो एक तो पीछे की तरफ स्प्रिंग फोर्स लगेगा ही लगेगा के एक्स। इसके अलावा जब ये आगे मूव कर रहा होगा तो फ्रिक्शन फोर्स पीछे लगेगा, तो जो ड्रैग फोर्स होता है जो पीछे की तरफ लगेगा वो ड्रैग फोर्स आपका वेलोसिटी के प्रोपोर्शनल होता है। तो यहां पे जो फोर्स बनता है F equal to minus K X minus B V. Drag force एक जगह और आया था, कहां पे आया था बताएं? टर्मिनल वेलोसिटी, ध्यान है, टर्मिनल स्पीड कहां पे आया था? टर्मिनल स्पीड है, हाँ फ्लूइड्स में, वेरी गुड। क्या किया था उसमें? चलो कोई बात नहीं, दस मिनट के बाद यही काम करेंगे, सभी आपको याद दिलाएंगे। ड्रैग फोर्स था, एक लिक्विड में आपने एक स्फीयर को ड्रॉप कर दिया है तो उसके ऊपर उसकी जितनी वेलोसिटी होगी उतनी ड्रैग फोर्स पीछे लगती है, उसको लिखा था six pi eta R V, है ना, वहां से वो ड्रैग फोर्स का आता है। ड्रैग फोर्स का मतलब है जब कोई चीज मूव करेगी तो वेलोसिटी के प्रोपोर्शनल अपोजिट में एक फोर्स लगेगा। तो यहां पर देखें एक्सप्रेशन में एक एक्स्ट्रा टर्म आता है ड्रैग फोर्स के कारण। ये वाला टर्म कहां से आता है? यहां पे आपका सिंपली माइनस के एक्स था, इसका मैथमेटिक्स सोल्व किया तो आपका साइन फंक्शन आता है, बट यहाँ पे साइन फंक्शन इसका सोल्यूशन नहीं आता है। जब आप प्लॉट करेंगे एक्स वर्सेस टी को तो ये कुछ ऐसा होता है। यहाँ पे साइन फंक्शन था, हमेशा साइन फंक्शन रहता है, इसका मतलब बार बार उसी एक्सट्रीम तक जाके आएगा। यहाँ पे क्या हो रहा है, एक बार इस एक्सट्रीम तक गया, फिर इस साइड आया तो कम हो जाएगा, फिर और कम हो जाएगा, फिर और कम हो जाएगा, तो एक्स की वैल्यू लगातार पीक घटता जाएगा और जीरो हो जाएगा। इसको बोलते हैं डैम्प्ड ऑसिलेशन। इसका मैथमेटिक्स वाला पार्ट कट गया है, सिलेबस में नहीं है, सिर्फ क्वालिटेटिव आपको पता होना चाहिए कि क्या मतलब है इसका, ठीक है।